सर्दियों में adenium plant को पानी देना एक जद्दोजहद का ही काम आप मान सकते हैं, क्योंकि उसको यदि हम पानी देते हैं तो वो रोट हो जाता है और यदि उसको पानी नहीं देते हैं तो वो अपने कोडेक्स को श्रिंक कर लेता है, यानी पिचका लेता है। बहुत से लोगों के सामने ये समस्याएँ आ रही हैं कि पानी दें या ना दें, पानी कब दें और कैसे दें। तो इस वीडियो में हम आज आपको यही बताएंगे कि कितने समय अंतराल पे आपको पानी देना है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ और आपको दिखाते हैं कि कैसे हमारे adenium plant पे नवंबर का एंड चल रहा है, फिर भी फ्लावरिंग हो रही है। और बिना पानी के फ्लावरिंग तो हो नहीं सकती है, ये बात तो आप सभी लोग जानते ही हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे अपनी वीडियो में और बताते हैं आपको अपने adenium plant को सर्दियों में कैसे और कब पानी देना है। स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपका आपके channel exotic plants and care में। आशा करते हैं सभी के गार्डन और आप लोग स्वस्थ और हेल्दी होंगे। दोस्तों आप देख रहे हैं कि मेरे इस adenium plant पर ओस ने जो लीफ है उन पर डैमेज किया है और ये आम बात है, जब ओस पड़ती है तो उन दिनों में ये समस्याएं हो ही जाती हैं। आज हम बात करेंगे कि हमें अपने adenium plant को पानी कैसे और कब देना है। दोस्तों पानी कैसे देना है ये हम प्रक्रिया आपको अपनी पिछली वीडियो में बता चुके हैं, हम उसको आई बटन पे लगा देंगे, वो आप देख सकते हैं। लेकिन सर्दियों में हमें पानी किस समय देना है ये डिपेंड करता है आपकी सोयल पर। आप देख रहे हैं कि मेरी जो सोयल है adenium plant की, उस सोयल को मैंने इतना ड्रेनेज बना रखा है कि उसके अंदर पानी होल्ड होने का कोई चांस ही नहीं है। हालांकि मैंने इसके अंदर कोको चिप्स भी मिलाया हुआ है, तो कोको चिप्स भी आप देख लीजिए, मैं आपको दिखाता हूँ कि ये भी पूरी तरीके से ड्राई है। अब आप सोच रहे होंगे कि कोको चिप्स ड्राई है तो किस समय पानी दिया है और कितना पानी दिया है। तो मैंने अभी आपको बता देता हूँ कि मैंने इसको लास्ट सैटरडे को ही वाटरिंग करी थी। तो लास्ट सैटरडे को मैंने वाटरिंग करी थी तो इसना उसने जो कोको चिप्स है इतनी मात्रा में पहली बात तो मिला नहीं है, दूसरा इतना हमने उसको पानी नहीं दिया कि वो एक हफ्ते तक भी अपने अंदर पानी स्टोर कर सके। बाकी इसके अंदर सिंडर मिली हुई है और इसके अंदर अभी भी नमी है। सैटरडे से आज हो गया है आपका ट्यूसडे है, तो ट्यूसडे को भी अभी नमी है तो अभी इसको पानी नहीं देना है। अब हमारा जो सोयल मिक्सचर है हमने जो तैयार किया है उसके अंदर इतने दिनों तक नमी बनी रह सकती है, तो ये हमें अंदाज़ा हो ही जाता है जब हम एक बार उसको सोयल को बना लेते हैं, उसको परख लेते हैं। उसी तरीके से आपको अपने पोट की जो सोयल आपने बनाई है, एक बार आप सोयल बनाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इस तरीके से हमारी जो सोयल है नीचे तक अभी गीली रहती है। अभी आप देख रहे हैं ये भी अभी गीली है, देखिए आपको दिख रहा होगा गीलापन। तो ऊपर से तो ड्राई हो जाती है, हमें लगता है ड्राई हो गया, हम फिर से पानी दे देते हैं और वो पानी नीचे स्टोर रहता है, तो जिस वजह से हमारा सर्दियों में adenium plant रोट हो जाता है। दोस्तों ये तो आपने सुना ही होगा कि नमी बनाए रखें, लेकिन नमी बनाए रखने में इसमें भी दो चीज़ें आ जाती हैं, उसके बारे में मैं आपको आगे दिखाऊंगा और एक्सप्लेन भी करूंगा। आप मेरी इस प्लांट की सोयल देखिए, इस प्लांट की सोयल भी सेम उसी तरीके से बनी हुई है, उसी मेथड से और उसी फॉर्मूले से बनी हुई है जिस फॉर्मूले से पिछली बनी हुई है। तो इसमें भी वही कंडीशन है, ऊपर की लेयर सूख गई है और नीचे की लेयर में नमी है। तो यही आप देख रहे हैं कि रूट्स भी मेरी ऊपर आ रही हैं, यानी कि इसके सिम्टम दे रहा है कि अगले सीज़न में मुझे फिर से रिपोर्ट करना ही है आपको। तो इसको तो हम रिपोर्ट कर देंगे। फ़िलहाल आप देखिए प्लांट इतना हेल्दी और स्वस्थ है, इसके ऊपर कोई दिक्कत और परेशानी अभी है नहीं, और नमी हमेशा बनी रहे इस बारे में मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देखिए, ये हमारा जो सोयल है, नॉर्मल सोयल है, उसके अंदर ये प्लांट लगा हुआ है। इसको भी मैंने वाटरिंग सैटरडे को ही किया था। अब इसके अंदर की जो ऊपर की लेयर है वो साफ तौर पे दिखाई दे रही है कि गीली है। अब इतना अंतर तो आपको समझ में आ ही रहा होगा कि उसके ऊपर की लेयर सूखना शुरू कर दिया है और ये अभी तक गीली ही है। तो ये सोयल मिक्सचर के ऊपर डिपेंड करता है। तो जब आप सोयल मिक्सचर बनाएं तो उसके अंदर अपनी मात्रा जैसे कोकोपीट की मिलाएंगे तो उससे नमी ऊपर नीचे होती है। ये भी सोयल जो है डिफरेंट है और इसके अंदर सिर्फ आपका जो सिंडर होती है वो मिली है और सोयल मिली है। तो ये सोयल जो मैंने इस्तेमाल करी थी, ये बालू मिट्टी जो होती है, ये वो वाली सोयल है जिससे हम घरों का भराव करते हैं। ये वो मिट्टी है, इसके अंदर उपज भी शायद कम ही होती है क्योंकि भराव के अंदर उपजाऊ मिट्टी का इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो ये वो वाली मिट्टी है, इसको पीली मिट्टी भी कहते हैं। तो उसमें मैंने इसको लगाया था। तो अब इसको इसके अंदर खाद भी मिलाया, सब कुछ मिलाया है, तो उपजाऊ तो बनेगी ही। और बाकी जो है हमारे adenium plant को तो बंजर ज़मीन चाहिए ही होती है। तो ये आप देखिए कि सोयल इसकी भी ड्राई हो चुकी है और ड्राई इतनी ड्राई है कि इसके नीचे की जो सतह है, मैं थोड़ा और खोदूंगा तो और गीली नज़र आएगी आपको, लेकिन फ़िलहाल जो है अभी खोदने का कोई मूड नहीं है। दोस्तों ये सभी हैक्स हमने अपने खुद के एक्सपीरियंस से बनाए हैं। हमने अंदाज़ा लगाना सीख लिया है कि कितने समय में हमारी कौन सी सोयल और कौन सी potting mix ड्राई हो जाती है और नीचे तक हो जाती है। अभी मैंने आपको दिखाया कि जो नॉर्मल सोयल है वो अभी तक गीली ही है, उसकी ऊपर की सतह ही गीली है। और ये देखिए, ये भी उस दिन सैटरडे को ही हमने वाटरिंग करी थी, तो ये भी ड्राई हो चुकी है क्योंकि इसके अंदर हमने सिंडर का मिक्सचर मिलाया हुआ है।
इस प्लांट को भी आप देख सकते हैं, इसकी ग्रोथ में कोई कमी नहीं है, फ्लावरिंग भी हो रही है। और फ्लावरिंग तो होने का कारण ये है कि समय पे इसको पानी मिल रहा है और इस समय दिन में टेम्परेचर भी रहता है, तो इसी वजह से इसके ऊपर फ्लावरिंग हो रही है। लेकिन अभी ये पूरी तरीके से डोरमेंसी में नहीं आया है। ये आप देखिए, ये हमारा जो सोयल मिक्सचर है ये थोड़ा उनसे अलग है। इसके अंदर हमने रेत और वर्मी कंपोस्ट और इसके अंदर सिंडर हमने मिलाया हुआ है। और इसकी जो आप देख रहे हैं ये भी इस, इस तरीके से बनी हुई है कि इसका अंदर भी पानी होल्ड नहीं हो सकता है ज़्यादा। दोस्तों, जिस तरीके की सोयल मैं आपको दिखा रहा हूँ, जिस कंडीशन में वो है, इसी कंडीशन की आपको सोयल मिक्सचर बनाएंगे तो adenium plant हमेशा स्वस्थ रहेगा और सर्दियों में आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अभी जो आपका प्लांट जिस सोयल में लगा हुआ है उसको उसी में लगा रहने दें, उसको रिपोर्ट ना करें, उसको सिर्फ आप शेड में कर दें। और जब सीज़न इसका आएगा फरवरी एंड में ही इसको रिपोर्ट करें, वरना अगर आप अभी से रिपोर्ट करने लगेंगे, उसके साथ छेड़खानी करेंगे तो वो रोट हो जाएगा। ये भी हमारा आप देख सकते हैं कि इसके अंदर सोयल और मतलब गार्डन सोयल और सिंडर मिली हुई है। और इसके अंदर वैसे तो ये बहुत बड़ा प्लांट है, इसको मैं अगर मैं वाटरिंग आज कर देता हूँ तो 10 से 15 दिन में ही इसको फिर दोबारा वाटरिंग करता हूँ। इसका, इसकी दो वजह हैं, एक तो ये बड़ा प्लांट है और दूसरा मैं आपको बताता हूँ, एक सिम्टम ये भी होता है जो प्लांट खुद दे देता है। जब इसकी सोयल ड्राई हो जाती है, अब इसकी सोयल ड्राई होगी यानी कि ये इसको पानी चाहिए, तो ये साइड से किनारा छोड़ देती है। आप दरार देख रहे होंगे, ये जो दरार है ये बताती है कि अब इसको पानी की ज़रूरत है। वैसे तो ये मेरा बहुत बड़ा प्लांट है, इसको हम अगर 25 से 30 दिन भी पानी नहीं देंगे तो भी ये थोड़ा बहुत श्रिंक तो होगा ही, लेकिन अपने आप को मेंटेन कर लेगा। दोस्तों, सारी बातें देखने के बाद कंक्लूजन सिर्फ यही निकला है कि डिपेंड करता है वाटरिंग आपकी सॉइल मिक्सचर पर। किसी की सलाह से अगर आप वाटरिंग करेंगे तो आपका प्लांट श्रिंक होगा ही। अब आप देखिए, मेरा ये छोटा प्लांट है, छोटे प्लांट के अंदर भी मैंने अपना वेल ड्रेनेज सॉयल सिस्टम वाला ही सॉयल बनाया है। ये भी कितना हेल्दी है और ये ग्रोथ भी है कर रहा है। ग्रोथ का रीज़न मैं पीछे आपको बता ही चुका हूँ कि क्यों इस समय adenium ग्रोथ कर रहा है हमारा और फ्लावरिंग भी कर रहा है। और ये दोस्तों हमने ओपन रूट के जो प्लांट रखे हुए थे वो भी आपको दिखा देता हूँ। जो साइड में छोटे प्लांट लगे होते हैं, जैसे ये हमारा भूमि आंवला का प्लांट लगा हुआ है, तो ये इंडिकेशन दे रहा है कि सोयल के अंदर अभी नमी है। यदि ये ड्राई होने लगता है या इसकी लीफ ड्राई होने लगती, मुरझाई सी होती, तो ये खुद ही बता देता कि इसके अंदर पानी नहीं है। तो इस तरीके से छोटा प्लांट अगर आपके adenium में लगा है और पता है आपको कि आगे आने वाले समय में कोई ज़्यादा हानि पहुंचाएगा नहीं प्लांट को, तो एक आधा प्लांट आप उसके अंदर छोड़ के एक इंडिकेटर के रूप में उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, इसको पानी भी उसी दिन मिला था, तो अभी भी ये एकदम ठोस है, इसको कोई दिक्कत नहीं है, ये श्रिंक भी नहीं हो रहा है और पिचक भी नहीं रहा है। तो अभी आप देखिए कि सारी चीज़ें हमने आपको बताई कि डिपेंड करता है आपकी सोयल मिक्सचर पे। यदि मैं यहाँ से आपको कह देता हूँ कि दोस्त इस दिन में और इतने दिन में पानी आप दे दीजिए, तो आपका प्लांट ज़रूर किसी ना किसी दुविधा में फंस ही जाएगा, क्योंकि मुझे नहीं मालूम है कि आपका सोयल मिक्सचर किस तरीके का है और कितने दिन में वह पानी को ऑब्ज़र्व कर लेता है। अब दोस्तों बात करते हैं नमी बनाए रखने की। तो मैंने आपको बताया था कि नमी बनाए रखने में और नमी होने में बहुत अंतर होता है। दोस्तों एक नेचुरल नमी होती है, ये आप देख रहे हैं मेरी सीडलिंग है, इसको मैंने एक पॉली बैग में लगाया हुआ है और ये अच्छे से ग्रोथ कर रहा है, लेकिन ये थोड़ा सा सॉफ्ट है, यानी कि ये थोड़ा पिचक रहा है, यानी कि इसके अंदर कुछ ना कुछ समस्या ज़रूर है। समस्या इसके नीचे है, यानी कि पॉली बैग के बाहर। ये आप देख रहे हैं, ये जो रूट पे थोड़ा वाइट वाइट कलर का जो फंगस लगा हुआ है, ये फंगस इसकी समस्या है। इस वजह से आपका प्लांट हमेशा पिचकता है सर्दियों के दिनों में। और ये कंडीशन तब बनती है क्योंकि ये टेरेस और इन रूट्स के बीच में जो गैप है वहाँ पे नमी कभी सूखती नहीं है। यदि यहाँ पे ये भी एक नमी बनी रह बनी हुई है, ठीक है, और नमी बनाए रखने में और इसमें दोनों में अंतर है। एक नमी हम बनाते हैं जो एक समय अंतराल पे सूख जानी चाहिए, लेकिन ये नमी है ये सूखती ही नहीं है। तो सूख ना सूखने की वजह से ये वाइट कलर के स्पॉट आपके इसमें बन गए हैं। और ये आप पोट में जब लगाते हैं तो पोट में भी इस तरह की कंडीशन बन जाती है। वो इसलिए बन जाती है क्योंकि पोट के अंदर भी आपकी सोयल के अंदर नमी ख़त्म नहीं होती है। अगर देखिए एक सिस्टम होना ज़रूरी है कि आपका पोट के अंदर जो सोयल है और रूट्स है उसके बीच में एक समय अंतराल पर ड्राई भी ड्राई भी होना चाहिए और नमी भी बनी रहनी चाहिए। ऐसा ना हो कि नमी बनी हुई है और आप पानी दिए जा रहे हैं, ऊपर देखा सूख गई, लेकिन अंदर की साइड जो नमी बनी रहती है उसी वजह से ये फंगस एक्टिव हो जाता है।
तो दोस्तों वाटरिंग की सलाह आप किसी और से नहीं, अपने potting mix से लीजिए, वो आपको बेहतर तरीके से बता सकती है कि कब आपके adenium प्लांट को वाटरिंग करना है। दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ, और यदि वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करना ना भूलें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। आपका धन्यवाद।